हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, जैसा आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं सीपी ग्राम से मिला न्याय। देखिए, न्याय क्या मिला, उस न्याय के रूप में एक फैमिली पेंशनर को मिले सात लाख इकहत्तर हज़ार रुपये। उनकी पेंशन हो रखी थी गलत Fix, तो उन्होंने मुझे अप्रोच किया, तो मैंने उनका पूरा डाटा निकाला, उनकी कंप्लेंट डलाई, सीपी ग्राम पर ग्रीवेंस डलवाया और उसके बाद जो रिप्लाई आया वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए, पूरा का पूरा डाटा मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे उनका एरियर जो है सात लाख इकहत्तर हज़ार बना। तो ये फ़ायदे हैं Nainschool से जुड़ने के। देखिए, मैं जितने भी कमेंट्स आते हैं कोशिश करता हूँ कि सबका रिप्लाई दूँ। जिसका कमेंट्स मुझे लगता है कि उसको पर्सनली मेरे को हेल्प करनी चाहिए तो मैं उनको बोलता हूँ कि भाई आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर आइए, वहाँ पे पूरा डाटा शेयर कर सकते हैं, वहाँ पे उनसे पूरी बात करके मैं उनको जो है कोशिश करता हूँ कि सेटिस्फाई कर सकूँ। यही मेरे चैनल का मुख्य उद्देश्य है। तो आज के अपने इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि कैसे गलत Fix चल रही थी पेंशन और वो ले आते आ रहे थे लगातार 2018 से। लेकिन जैसे ही उन्होंने मुझे बताया तो मैंने उनको पूरा डाटा चेक किया, फिर मैंने उनको बताया कि आपको गलत पेंशन मिल रही है, आप इसके लिए ग्रीवेंसेस डालिए। तो ग्रीवेंसेस डालने का क्या तरीका है वो मैंने कल अपनी वीडियो में बताया है कि आपको क्या करना होगा। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं ये रिप्लाई जो pcda की तरफ से आया है और वो भी दिखाने वाला हूं कि कैसे उनका एरिया इतना बना, कहां गलती हुई, ये सारी बातें हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, उनका मैसेज आया था कि पापा ने 28 साल सर्विस की है, सूबेदार रैंक से 1999 में रिटायर हुए हैं और आफ्टर रिटायरमेंट ऑनररी सूबेदार मेजर भी मिला। मार्च 2018 में पापा की डेथ हुई, तब से ही मम्मी की 9000 बेसिक पेंशन आ रही है। तो जैसे उन्होंने मुझे बताया तो फिर मैंने उनसे डाटा मांगा कुछ, उन्होंने अपना मैसेज भी मुझे भेजा जो मार्च 2023 की पेंशन थी उनकी, बेसिक पेंशन 9000 रुपये, आप देख सकते हैं डी ए डी आर जो है चौंतीस सौ बीस रुपये, कुल मिला के बारह हज़ार चार सौ बीस रुपये उनकी जो पेंशन आ रही थी। अब देखिए, अगर केस हिस्ट्री देखें हम तो 1 जुलाई 2014 O R O P one circular number 555 के आधार पर जो पेंशन Fix होनी चाहिए थी वो उनकी होनी चाहिए सात हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये। वहीं अगर हम बात करें पे कमीशन, जो सातवां वेतन आयोग आया था सर्कुलर नंबर 570 के आधार पर उनकी पेंशन अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये और एक एक दो हज़ार उन्नीस यानी O R O P revision, इसके आधार पर उनकी पेंशन सत्रह हज़ार आठ सौ बीस, हालांकि कम हुई है लेकिन पे प्रोटेक्शन का उनको फ़ायदा मिलेगा, तो उनकी पेंशन जो है अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये होनी चाहिए। लेकिन मिल कितनी रही है उनको, नाइन थाउजेंड रुपीज़। अट्ठाईस साल के सूबेदार हैं, 2018 में उनकी डेथ होती है, 1999 के रिटायरमेंट्स हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। अब देखिए, तो मैंने उनको बताया कि आप एक क्वेरी डालो सीपी ग्राम पर, सारा डाटा लिखो उनको। उस देखिए मैंने जो उनको बताया कि आपको O R O P one भी नहीं मिला है, ओनली पैंतीस सौ रुपये जो मिनिमम बेसिक Fix की गई थी उसमें ही टू पॉइंट फाइव सेवन करके नाइन थाउजेंड जो है आपको मिल रहा है। तो देखिए मैंने पूरा उनका हेल्प किया, उनको पूरा का पूरा जो ग्रीवेंसेस था वो डलवाया। उस ग्रीवेंसेस के बाद उनका देखिए रिप्लाई आता है। सीपी ग्राम रजिस्ट्रेशन नंबर, ये रजिस्ट्रेशन नंबर है उनका, ये नाम है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। It is intimated that widow of, जो नाम दे रखा है यहाँ पर, has submitted her representation stating that she is getting pension of 9000 per month only including DA in terms of ordinary family pension, which is less than her legitimate entitlement. The details of her revised entitlement family pension are given as under. तो देखिए जो मैंने आपको वहाँ पर लिख के बताया था वही देखिए सामने डाटा यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। इन्होंने बोला कि बेसिक पेंशन जो है आपकी seven three six one per month plus DA होनी चाहिए एक जुलाई दो हज़ार चौदह से, यानी जब O R O P fix हुआ था, सर्कुलर नंबर ट्रिपल फाइव के आधार पर। बेसिक पेंशन अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह, जो देखिए seven three six one multiply by two point five seven बैठती है अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये, ये सर्कुलर नंबर पाँच सौ सत्तर सेवन्थ सी पी के हिसाब से। उसके बाद में अगर हम बात करें देखिए O R O P two में सत्रह हज़ार आठ सौ बीस, जैसा देखिए O R O P revision में पेंशन यहाँ पर इनकी कम हुई है। As per our records the qualifying service of the deceased J C O is twenty eight years and seventeen days in Y group and last rank is Subedar. Hence you are regulate requested to instruct Punjab National Bank, क्या बताना है, to revise the family pension of above widow as per O R O P one seven C P C and O R O P two with effect from एक जुलाई दो हज़ार चौदह, एक जनवरी दो हज़ार सोलह एंड एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस respectively, and make payment of arrears if any to avoid financial hardship to the chairman claimant and instructions above beneficiary. तो the same may please be intimated for the office of our for further necessary action. और ये सारी चीज़ें जो हैं हमें भी आप रिप्लाई कीजिए, फीडबैक दीजिए, ताकि यहाँ पर भी हम इसको अपडेट कर सकें। तो देखिए ये थी जानकारी जो प्राप्त हुई। अब मैं बताता हूँ उनको एरियर किस आधार पर कैसे मिला। देखिए 2018 से इन्होंने बताया कि मार्च 2018 में इनके फादर जो हैं, जिन्होंने या जिनके जो विडो हैं, उनके हस्बैंड ने जो यहाँ पर डिसेस्ड होते हैं, तो वहाँ पर उनको 9000 प्लस सात परसेंट दिए था उस टाइम पे, मार्च से लेके जून 2018 तक। तो नौ हज़ार छः सौ तीस रुपये उनको मिल रहे थे, लेकिन मिलने कितने थे उनको अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये, क्योंकि सेवन सी पी सी में उनकी जो पेंशन थी वो होनी चाहिए थी फैमिली पेंशन अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये, उस पर सात परसेंट दिए तो देखिए बीस हज़ार दो सौ इकतालीस रुपये। अगर हम डिफरेंस देखें तो देखिए दस हज़ार छः सौ ग्यारह रुपये का डिफरेंस है, यानी जहाँ नौ हज़ार छः सौ मिल रहे हैं, मिलने कितने थे? बीस हज़ार चार सौ इकतालीस, तो दस हज़ार छः सौ ग्यारह रुपये हर महीने। तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, इसमें मैंने चार की मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि चार महीने लगातार जो है डीए सात परसेंट रहा था। तो बयालीस हज़ार चार सौ चवालीस रुपये जो उनका एरियर बना, वो उनका एरियर बना था 2018 का। अब 2018 में देखिए जुलाई से लेकर दिसंबर तक यहाँ पर मिल कितने रहे थे? 9000, और जुलाई में जो डीए हुआ था वो हुआ था 9%। तो अट्ठानवे सौ दस रुपये उनको मिले उन छः महीने में। मिलने कितने चाहिए थे उनको? बीस हज़ार छः सौ बीस। तो छः महीने का जो एरियर बना, ये एरियर बना चौंसठ हज़ार आठ सौ साठ रुपये। ये 2018 की कहानी है। अब 2019 पे चलते हैं। देखिए पूरा का पूरा एरियर कैलकुलेशन मैंने उनको समझाया, उनको बताया। अब उन्होंने पंजाब नेशनल बैंक में जैसे ही ये डाटा यहाँ पर देंगे और जो रिकॉर्ड ऑफिस है वहाँ से भी उनके पास वो डाटा आने वाला है। 2019 जनवरी से लेके जून डीए हुआ 12%, तो मिलना कितना चाहिए था? इक्कीस हज़ार एक सौ सतासी, मिला कितना? दस हज़ार अस्सी रुपये। तो यहाँ पर छः महीने का एरियर जो बना वो बना छियासठ हज़ार छः सौ बयालीस। वहीं अगर हम बात करें जुलाई से दिसंबर 2019 में जो 15 परसेंट डीए हुआ करता था उस टाइम पे, तो उनको मिला दस हज़ार तीन सौ पचास और मिलना चाहिए था इक्कीस हज़ार सात सौ पचपन। छः महीने का एरियर बनाइए अड़सठ हज़ार चार सौ तीस रुपये। आप सभी को पता है जनवरी 20 से लेके जून 2021 तक जो 18 महीने का एरियर था उसमें कोई इंक्रीजमेंट नहीं किया गया था सरकार के द्वारा कोविड की वजह से। तो यानी उन 18 महीने का भी जो एरियर है वो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह हज़ार चार सौ पाँच रुपये मल्टीप्लाई बाई अट्ठारह। तो जून जनवरी 2020 से लेके जून 2021 तक का जो एरियर बना इनका वो बना दो लाख पाँच हज़ार दो सौ नब्बे रुपये। अब बात करते हैं जुलाई से लेकर दिसंबर 2021 की, जब डीए सरकार ने कर दिया 31 परसेंट, तो मिलना कितना चाहिए था? चौबीस हज़ार सात सौ इक्यासी, लेकिन मिला कितना? ग्यारह हज़ार सात सौ नब्बे, यानी बारह हज़ार नौ सौ इक्यानवे रुपये का हर महीने यहाँ पर उन उस टाइम पे नुकसान हुआ। तो मल्टीप्लाई बाई सिक्स, सतहत्तर हज़ार नौ सौ छियालीस। अब बात करें 2022 की, 2022 में आते हैं तो चौंतीस परसेंट डी ए डी आर होता है जनवरी से लेकर जून तक का, मिला बारह हज़ार साठ, मिलना चाहिए था पच्चीस हज़ार तीन सौ उनचास, तो यहाँ पर छः महीने का हुआ seventy nine thousand seven thirty four. फिर जुलाई से दिसंबर जब डी ए डी आर हुआ अड़तीस परसेंट, तो उनका एरियर बना बयासी हज़ार एक सौ दस रुपये। अब 2023 जनवरी से लेकर जून 2023 तक जो डी ए डी आर है वो बयालीस परसेंट है, तो मिलना चाहिए था छब्बीस हज़ार आठ सौ बासठ रुपये, मिल कितना रहा है उनको बारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये, यानी चौदह हज़ार बयासी रुपये का हर महीने यहाँ पर नुकसान 2023 में उनको हुआ है। तो टोटल एरिया यहाँ पे बनता है चौरासी हज़ार चार सौ बानवे। अब देखिए मैं बताऊं कि मार्च 2018 से जून 2023 तक जो टोटल उनका एरियर बना वो कितना बनता है। देखिए 2018 से लेकर 2023 तक का जो हमने डाटा निकाला वो सारा डाटा यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है, सारा सारा एरियर ऐड कर दिया। इस सारा एरियर ऐड करने के बाद में जो टोटल ऐड अमाउंट आता है वो होता है सात लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ अट्ठानवे रुपये। देखिए, एक 2018 से ये सेम पेंशन ले रहे थे, लेकिन इनको मन में आया कि भाई अपना सवाल पूछते हैं, क्वेरी करते हैं, कि जब तक आप सवाल नहीं पूछोगे तो आपको देखिए समाधान नहीं मिलेगा। तो इन्होंने क्वेरी पूछी, मैंने इनका पूरा डाटा निकाला, देखा, सब कुछ मैंने चेक किया तो मुझे पता चला कि इसमें कुछ गड़बड़ है। तो मैंने देखिए इनको बोला कि आप ग्रीवेंसेस डालिए। इन्होंने ग्रीवेंसेस डाला, उस ग्रीवेंसेस के बाद इनको देखिए सात लाख इकहत्तर हज़ार रुपये जो है एरियर के रूप में मिलेगा और इनकी जो पेंशन है वो भी देखिए हर महीने जो नौ हज़ार आ रही है वो देखिए कुल मिला के अब यहाँ अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये हो जाएगी। यानी हर महीने का फ़ायदा तो है, अलग से है, लेकिन सात लाख इकहत्तर हज़ार रुपये एरियर है जो इनका देखिए रिकॉर्ड की गलती से या जिसने भी पे फिक्सेशन किया है उसकी गलती से हो रहा था नुकसान। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। आप भी देखिए Nainschool परिवार से जुड़े रहिए, आपकी सारी समस्याओं का समाधान कोशिश करने करेंगे कि जल्दी से जल्दी क्लियर किया जा सके। मैं बहुत से ऐसे पेंशनर्स हैं जिनसे पर्सनली बात करता हूं, उनके जो भी क्वेरीज होते हैं उनको देखता हूं, उनसे कंप्लेंट लगाता हूं। चार पांच ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको मैंने पर्सनली उनके ग्रीवेंसेस डलवाए हैं और उनके रिप्लाई भी आए हैं। तो ये थी पूरी जानकारी। अगर आपको पसंद आई तो देखिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।